कि नमस्कार मैं हूँ सुर्भी सिंग और स्वागत है आपका हमारे चानल नेक्स माइन लाइफ पर जहां तो कपिल शर्मा अभी हाली में वीलचेयर पर स्पोट किये गए थे जिसके बाद लोगों ने ये सवाल पूछना शुरू कर दिया था कि आखिर कपिल शर्मा को क्या और कई फोटोग्राफर्स उनकी फोटो भी ले रहे थे जिसको लेकर कपिल शर्मा भड़क उठे और काफी कुछ उन्होंने कह दिया जो शायद उन्हें नहीं कहना चाहिए था और इसी बात से आपको बता दे कि कपिल शर्मा के बिहेवियर को लेकर बहुत बाते हो रही है यह आज पहली बार नहीं हुआ है जब कपिल शर्मा ने ऐसा कुछ किया हो इससे पहले भी कई बार जब कपिल शर्मा स्पोट होते आए हैं या फिर कुछ ऐसी इवेंट में या फिर कभी फोटोग्राफर्स ने उनकी तस्वीर ली है तो कई बार कपिल शर्मा ने इसी तरी अपने स्टार्डम को खुद खोते हुए नजर आते हैं जी हां एक बड़े पर्सनालिटी होने के साथ साथ उन्हें इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि वो क्या बात कर रहे हैं किस से बात कर रहे हैं जी हां लोगों ने उनकी भलाई के लिए कई सारी चीज़े लिखी कम लोग दुखी भी हुए हैं और अपने करियर में उन्होंने ऐसा काम किया है यह काम किया है कि लोग उन्हें तरह तरह की चीज़ें बोल रहे हैं आपको बता दे कि कपिल शर्मा के लिए कई लोग दुआएं भी कर रहे थे कि जल्द से जल्द कपिल शर्मा ठीक हो जाएं आ जागा गंभीर चोड तो नहीं आई थी लेकिन थोड़ी बहुत उन्हें चोड लगी थी जिसकी कारण वह एरपोर्ट पर वीलचेयर पर स्पॉट किये गए थे जिसके बाद उनका ये बीहेवियर सामने आया था और लोग अब तरह तरह के सवालें से पूछ रहे हैं क्या कहन कि अजे हैं क्या कि अबस्कान तरह किया है हैं क्या कि ए बाद अबस्ट करेंगा गए गूचार टहुत वीजलचे थी जासे लिज़ करें दोड़ ठा पवाग दोटने वालें से जाए बाद